पाकिस्तान की क्रिकेट टीम न्यूजीलैंड की सी क्रिकेट टीम से हार गई। इसमें क्या इसकी वजूहात हो सकती हैं? बाबर आज़म की दोस्तियाँ, बाबर आज़म का वन डायमेंशनल होना, बाबर आज़म और रिजवान की सुस्त बैटिंग या फिर चैपमैन की आउट क्लास बैटिंग। और इसके अलावा हम आज की वीडियो में बात करेंगे विराट कोहली के कंट्रोवर्शियल आउट की। विराट कोहली आउट थे या विराट कोहली आउट नहीं थे? आप मेरे चैनल पे नहीं हैं, आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इसके साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचती रहे। बात करें तो पाकिस्तान की क्रिकेट टीम से उम्मीद थी कि पाकिस्तान की टीम जो भी मैच कंप्लीट होगा उसको वन साइडेड जीत जाएगी। जिस तरह पहला मैच वॉश आउट हो गया, दूसरा मैच पाकिस्तान ने बिल्कुल वन साइडेड जीता, लेकिन तीसरे मैच में जिस तरह से पाकिस्तान की टीम हार गई, चैपमैन ने ऐसी खतरनाक बैटिंग की कि कोई पाकिस्तानी बॉलर टिक ना सका। और इसके अलावा अगर हम आज की बात करें तो एक बाबर आज़म की जो दोस्तियां हैं, जो सिलेक्शन है, उस पर बात की जा सकती है। बाबर आज़म वन डायमेंशनल हैं, वो अपने पुराने साथियों को, पुराने जो प्लेयर हैं उनको नहीं छोड़ सकते, मुसलसल उनको टीम में चांस दिया जाता है। मोहम्मद आमिर एक मैच खेले फिर बाहर हो गए, इमाद वसीम को स्टिल चांस नहीं मिला और मुसलसल खिलाया जा रहा है शदाब को, शदाब के साथ भी इमाद वसीम को खिलाया जा सकता है, उनकी टीम में जगह बन सकती है। दूसरी अगर हम बात करें तो बाबर आज़म मोहम्मद रिजवान की पुअर बैटिंग, बहुत सुस्त बैटिंग करते हैं। आप अगर टी ट्वेंटी खेल रहे हैं तो आप तो अगर आईपीएल को हम देखेंगे तो 280, 260, 270 स्कोर बन रहे हैं और 224 चेज हो रहा है। अगर 200 स्कोर, अगर 180 स्कोर आप बनाते हैं, आपकी टीम बनाती है, तो ये स्ट्राइक रेट बनता है 150 का। 150 के स्ट्राइक रेट से 180 स्कोर बनते हैं, तो अब आप 160 तक स्ट्राइक रेट रखने की ज़रूरत होती है प्लेयरों को। इसके अलावा चैपमैन की बात करें तो उन्होंने बड़ी क्लास की बैटिंग की, कमाल की बैटिंग की, जिसकी वजह से पाकिस्तान की टीम के मुंह से मैच निकाल कर ले गए। ये भी एक वजह हो सकती है। बाबर आज़म को अपनी कैप्टनसी इंप्रूव करनी होगी, वरना इस टीम के साथ, इस कैप्टनसी के साथ, इस माइंडसेट के साथ हम फिर वर्ल्ड कप एक मतलब फिर हम ना ही समझें, उम्मीद ना ही लगाएं, क्योंकि जिस तरह की बैटिंग देखने को मिल रही है वो टी ट्वेंटी की बैटिंग नहीं है। टी ट्वेंटी में आपके सामने थर्ड क्लास बॉलिंग है तो आप 170 तक जा रहे हैं, आपको 240 तक जाना चाहिए, 250 तक जाना चाहिए। जो भी प्लेयर आता है, मुझे नहीं समझ आती पाकिस्तानी टीम में आकर उसको हो क्या जाता है। इरफानुल्लाह नियाज़ी को देखें, वो भी सुस्त खेल रहे थे। बाबर आज़म का तो अंदाज़ रिजवान का ऐसा ही है कि वो सुस्त खेलते हैं। एक चाचा से और एक साइम से आप कितनी उम्मीद लगाएंगे, वो कहाँ तक लेके जाएंगे? या तो विराट कोहली आईपीएल के मैच के दौरान भी not out थे, या फिर वर्ल्ड कप में टेक्नोलॉजी के फ्लॉज की वजह से और पुअर अंपायरिंग की वजह से पाकिस्तान मैच हार गया था। जी हाँ, दोनों इंसिडेंट की बात करें तो आईपीएल में एक मैच के दौरान फास्ट बॉलर ओवर करवा रहे थे और ग्रीस से बाहर बैटिंग कर रहे थे और वेस्ट हाई बॉल आई जिसको बाद में टेक्नोलॉजी ने कंफर्म किया कि वो ग्रीस के मुताबिक विराट कोहली की हाइट से नीचे थी। अगर दोनों बालों का कंपैरिजन करें, अगर वो वर्ल्ड कप में जो मोहम्मद नवाज़ आखिरी ओवर करवा रहे थे, उनकी बाल को अगर हम देखें तो वो बाल एक तो स्पिनर भी था और दूसरी इस बाल से उसकी हाइट कम थी। वहाँ पे अंपायर ने उस बाल को नो बॉल करार दिया और पाकिस्तान वो मैच हार गया। और यहाँ पे आईपीएल के दौरान ब्रॉडकास्टर ने ये कहा, दूसरे दिन एक्सप्लेनेशन दी कि ग्रीस के मुताबिक ये बॉल विराट कोहली की वेस्ट जो है उससे लो थी, जिसकी वजह से विराट कोहली को आउट दे दिया गया। यहाँ पे अगर हम देखें तो चार चीज़ों पे बात हो सकती है। नंबर वन, ग्रीस की अगर बात करें, वर्ल्ड कप के मैच की बात करें, तब भी विराट कोहली क्रीज से बाहर बैटिंग कर रहे थे। कुछ क्रीज से पीछे ज़रूर होना चाहिए, वो नहीं था। विराट कोहली क्रीज से बाहर ही कंसिडर किए जा सकते थे। और अगर आईपीएल की बात करें तो यहाँ पे भी ग्रीस से बाहर बैटिंग कर रहे थे। दोनों चीज़ें सेम आती हैं, सेम फार्मूले पे फिट आती हैं। हाइट की बात करें तो वहां पे जो बॉल आई थी, जो मोहम्मद नवाज ने करवाई थी, उसकी हाइट इस बॉल की हाइट से कम थी। अगर बॉलर की बात करें तो वहां पे मोहम्मद नवाज स्पिनर थे। स्पिनर की बात कंपेरेटिवली स्लो आती है फास्ट बॉलर के मुकाबले में। यहाँ पे फास्ट बॉलर बैटिंग बॉलिंग करा रहे थे, पावर प्ले चल रहा था, दूसरा ही ओवर था और वहां पे तो स्पिनर थे, तो ये एडवांटेज भी होना चाहिए था, नवाज को मिलना चाहिए था कि स्पिन बॉलर है और वहां पे आउट करा। चौथी बाल करें तो यहाँ पे टेक्नोलॉजी थोड़ी सी एडवांस है। आईपीएल में मैच से पहले जब खिलाड़ियों की फ़ोटो लिए जाते हैं, फ़ोटो सेशन होता है, तो उस हिसाब से एक वेस्ट हाई पैमाइश कर ली गई है। उसको पहले से वेस्ट हाइट हर प्लेयर के हिसाब से उस हिसाब से बना ली गई है और फिर उसको कंपेयर किया जाता है मैच के दौरान। तो जब उन्होंने विराट कोहली की वेस्ट हाइट को बॉल की वेस्ट हाइट के साथ कंपेयर किया तो वहाँ से टेक्नोलॉजी ने ये नतीजा निकाला कि अगर क्रीज के हिसाब से बॉल जो है वो नीचे थी, वेस्ट हाइट पे नहीं थी, जिसकी वजह से विराट कोहली को आउट दे दिया गया। तो यहाँ पे टेक्नोलॉजी ने कंफर्म किया। दूसरे दिन जो ब्रॉडकास्टर हैं उन्होंने भी इसकी एक्सप्लेनेशन दी, लेकिन वर्ल्ड कप में ऐसा क्यों नहीं हो सकता? क्या आईसीसी के पास इतने रिसोर्सेज नहीं है? क्या इतना इंपॉर्टेंट मैच जो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान हो रहा था, और अगर उस मैच की हम केमिस्ट्री में जाएं तो इंडिया हार के बाहर हो सकता था, लेकिन वहाँ पे विराट कोहली को एडवांटेज दे दिया गया। फिर फिर जिस तरह उस फ्री हिट पे तीन रन बन गए, बोल्ड हुए, तो ये सारी चीज़ें पाकिस्तान के गेस्ट की और पाकिस्तान मैच हार गया। अगर टेक्नोलॉजी अच्छी हो सकती है तो आईसीसी को भी अपनी टेक्नोलॉजी को इम्प्रूव करना चाहिए और ऐसे छोटे छोटे फ्लास को दूर करना चाहिए। आखिर में या तो वो भी not out था, ये भी not out था, अगर ये आउट था तो फिर वो भी आउट था। दोनों चीज़ों का मुवाजना होना चाहिए और कुछ क्लियर कट रूल होने चाहिए आईसीसी के, जिसमें किसी किस्म का हिबाम ना हो, ऐसे ना हो कि आप अपनी मर्ज़ी से उसकी एक्सप्लेनेशन कर सकें।